Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat Education. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को bsc agriculture 4th semester की एक विषय principles of seed technology का नवा लेक्चर मैं कराने वाला हूं। ठीक है, इसके पहले मैं 8 लेक्चर करा चुका हूं, उसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा। ये नवा लेक्चर हम कराने जा रहे हैं, इसका टाइटल है varietal identification through grow out test and electrophoresis molecular and biochemical test. ठीक है, इसका हिंदी मतलब ग्रो आउट परीक्षण व इलेक्ट्रोफोरेसिस तथा आणविक व रासायनिक परीक्षणों द्वारा किस्म की पहचान। क्या बोल रहा है कि ग्रो आउट टेस्ट परीक्षण के द्वारा और इलेक्ट्रोफोरेसिस और आणविक और रासायनिक परीक्षण के द्वारा आप लोग किस्म का पहचान कैसे करेंगे, उसी के बारे में हमें आज की इस वीडियो में पढ़ना है। तो पढ़ेंगे पूरा विस्तार से, बहुत अच्छे से समझ में आएगा आप लोगों को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे grow out test, G O T जिसे शॉर्ट नेम में कहते हैं। तो इस परीक्षण में परीक्षण नमूने व मानक नमूनों को साथ साथ खेत में उगाया जाता है। क्या बोला है कि ये जो ग्रो आउट टेस्ट होता है, इस परीक्षण में क्या किया जाता है कि जो परीक्षण नमूना होता है और जो मानक नमूना होता है, दोनों को साथ साथ खेत में उगाया जाता है। बीज की अंकुरण से लेकर संपूर्ण परिपक्व अवस्था तक संपूर्ण वृद्धि काल के दौरान दोनों के आकारिकीय लक्षणों की तुलना की जाती है। एक समान लक्षणों का प्रतिशत निकालकर आनुवांशिक शुद्धता का गणना करते हैं। तो यही कहलाता है grow out test. Grow out test क्या होता है आप लोग समझ गए होंगे। तो ग्रो आउट टेस्ट क्या होता है कि परीक्षण नमूने और मानक नमूने को जब साथ साथ खेत में उगाया जाता है, फिर बीज अंकुरण से लेकर, जैसे कोई बीज जो परीक्षण नमूना है और जो मानक नमूना, दोनों को जब साथ साथ खेत में उगाया जाता है, तो उसमें जो बीज था उस बीज के अंकुरण से लेकर उसके परिपक्व अवस्था तक संपूर्ण वृद्धि काल के दौरान दोनों के आकार की लक्षणों की जो है तुलना की जाती है। ठीक है, जो एक समान जो उनमें लक्षण पाया जाता है उसका प्रतिशत निकालकर आनुवांशिक शुद्धता का गणना करते हैं। तो चलिए, उम्मीद करते हैं ग्रो आउट टेस्ट समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, इसी में देखेंगे अभी। अब हम लोग देखेंगे सबसे पहले उसका मॉर्फोलॉजी, seed मॉर्फोलॉजी। ठीक है, मैंने अभी जो एग्जाम्पल आप, आप लोगों को परिभाषा बताया ग्रो आउट टेस्ट में कि मानक नमूने और परीक्षण नमूने को एक साथ खेत में उगाया जाता है, उसके बाद उनके अंकुरण से लेकर उनके संपूर्ण परिपक्व अवस्था पर बीज की आकार की आदि का अध्ययन करते हैं। उसके बाद जो समानता पाई जाती है उनको क्या करते हैं, उनसे हम लोग आनुवांशिक शुद्धता का परीक्षण करते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं सबसे पहले seed मोर्फोलॉजी। तो लैब में नेक्ड आइस या हैंड लेंस या सेम की सहायता से बीज की चौड़ाई, लंबाई, मोटाई, आकृति, भार, रंग आदि लक्षणों की तुलना की जाती है। बीज आकारिकी में क्या देखा जाता है seed मोर्फोलॉजी में? इसमें बीज की चौड़ाई देखी जाती है, लंबाई देखी जाती है, बीज की मोटाई देखी जाती है, बीज की आकृति, बीज का भार, बीज का रंग और भी बहुत सारे लक्षण जिनकी तुलना की जाती है। ठीक है, तो ये हो गया seed मोर्फोलॉजी। यदि पूछ दिया कि आप लोग इसको किसके द्वारा करेंगे तो नेक्ड आई या हैंड लेंस के द्वारा किया जाता है। आगे चलते हैं। इसके बाद हम देखेंगे पादप में, प्लांट में पादप का स्वभाव कैसा है, प्लांट हैबिट, पुष्पी स्वभाव, फ्लावरिंग हैबिट, पुष्पी लक्षण देखेंगे, फ्लोरल कैरेक्टर्स और फलों के लक्षण देखेंगे। ठीक है, तो ये सब हम लोग देखेंगे किसमें, पुष्प में, जो हमारा पौधा है, जो हमारा बीज है उसमें देखेंगे हम ये सब। उसमें से पौधा निकलने के बाद कि पादप का स्वभाव कैसा है, उसका पुष्पी स्वभाव कैसा है, पुष्पी लक्षण कैसा है, फल का लक्षण कैसा है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखेंगे फिनॉल टेस्ट। फिनॉल टेस्ट द्वारा किस्म की पहचान कैसे करेंगे? तो जो फिनॉल टेस्ट होता है यह गेहूं में किया जाता है। कहाँ पर किया जाता है? गेहूं में। फिनॉल टेस्ट गेहूं में किया जाता है। यह परीक्षण वाल्स के द्वारा उन्नीस सौ पैंसठ में धान्य फसलों जैसे गेहूं, धान, ज्वार आदि के लिए दिया गया था। तो फिनॉल टेस्ट ये सब देखिए, जो भी इसमें चार पांच टेस्ट है एग्जाम में पूछ सकता है। ठीक है, आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। यदि बोल दिया Grow Out टेस्ट को विस्तार से लिखिए तो आप लोग को ये सब लिखना पड़ेगा। तो फिनॉल टेस्ट, फिनॉल टेस्ट की खोज किसने की थी? तो वाल्स ने की थी। कब की थी? उन्नीस सौ पैंसठ में। गेहूं में किया जाता है फिनॉल टेस्ट। यह परीक्षण वाल्स के द्वारा उन्नीस सौ पैंसठ में धान्य फसलों जैसे गेहूं, धान, ज्वार आदि के लिए दिया गया था। ठीक है, यह बहुत ही आसान, जल्दी से होने वाला सुलभ परीक्षण है। फिनॉल टेस्ट बहुत ही आसान है, जल्दी से होने वाला है और सुलभ परीक्षण है। अगला पॉइंट है किस्मों के विभेदन के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग किस्मों के विभेदन के लिए भी किया जाता है। पिछले पचास वर्षों से इसका ही उपयोग किया जाता है। फिनॉल टेस्ट का ये यूज पिछले पचास वर्षों से किया जा रहा है। N A O H test मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड टेस्ट, यह भी गेहूं में किया जाता है। यह पाइने के द्वारा उन्नीस सौ अट्ठाईस में विकसित किया गया था। दोस्तों ये सब एक नंबर में आ सकता है, आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। तो यह जो सोडियम हाइड्रोक्साइड टेस्ट होता है यह पाइने के द्वारा, पियाने के द्वारा उन्नीस सौ अट्ठासी में विकसित किया गया था। ठीक है, यह सफेद और लाल बीज वाली गेहूं की किस्मों का विभेदन करता है। किसका? लाल और सफेद बीज वाली गेहूं की किस्म का विभेदन करता है। आगे चलते हैं। K O H test, potassium hydroxide test, तो इसका यूज धान में किया जाता है। ठीक है, यह रोस्टा के द्वारा उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ पचहत्तर में। किसके द्वारा? रोस्टा के द्वारा।
जंगली धान फतुआ के बीज लाल रंग के होते हैं। इसके कुछ सफेद बीज सॉरी इसके कुछ बीज सफेद रंग के हो जाते हैं। यदि ये सफेद बीज सामान्य धान के सफेद बीजों से मिश्रित हो जाएं तो इन्हें पहचानना कठिन हो जाता है, परंतु सोडियम हाइड्रोक्साइड परीक्षण द्वारा इन्हें पहचाना जा सकता है। तो क्या बोला है, जो जंगली धान होते हैं ओराइजा सटाइवा वार फातुआ के जो बीज होते हैं वह लाल रंग के होते हैं। इसके कुछ बीज सफेद रंग के हो जाते हैं। यदि ये सफेद बीज सामान्य धान के सफेद बीजों से मिश्रित हो जाएं तो इन्हें पहचानना कठिन हो जाता है, परंतु सोडियम सॉरी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड परीक्षण द्वारा इन्हें पहचाना जा सकता है। आगे चलते हैं, F E S O four, तो ये जो होता है इसका प्रयोग धान में किया जाता है। F E S O four से क्रिया कर बीज के हस्क पर निम्न तीनों में से किसी एक प्रकार का पैटर्न दिखाई दे सकता है। तो कौन कौन सा पैटर्न दिखाई दे सकता है? तो तीन पैटर्न बताए गए, जैसे भूरे धब्बे, स्लेटी धब्बे, स्लेटी धारियां। तो ये तीन पैटर्न दिखाई दे सकते हैं कहाँ पर? F E S O four से क्रिया करके बीज के हस्क पर, हस्क पर दोस्तों ये तीन प्रकार के पैटर्न दिखाई दे सकते हैं। तो कौन कौन सा था? तो भूरा धब्बा था, स्लेटी धब्बा था, स्लेटी धारियां थी। ठीक है, आगे चलते हैं। के ओ एच ब्लीच टेस्ट, देखिए वो के ओ एच टेस्ट था, ये के ओ एच ब्लीच टेस्ट, ठीक है, दोनों में थोड़ा सा अंतर है। तो यह जो होता है यह ज्वार में किया जाता है। यह परीक्षण भी पायने व कोजाइकोस्की के द्वारा उन्नीस सौ अस्सी में विकसित किया गया था। यह परीक्षण भी पायने और कोजाइवस्की के द्वारा उन्नीस सौ अस्सी में विकसित किया गया था। ठीक है, बीज चोल की आंतरिक परत टेगमेन में टैनिक अम्ल पाया जाता है जो काला अभिरंजन देता है। इन्हें सुनिश्चित करने के लिए यह परीक्षण किया जाता है। ठीक है, के ओ एच ब्लीच टेस्ट। आगे चलते हैं, पेरोक्साइडेज टेस्ट, तो यह सोयाबीन में किया जाता है। इस परीक्षण को बटरी व बजेली के द्वारा उन्नीस सौ अड़सठ में किया गया था। इसके बाद बटरी और बजेली के द्वारा उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में किया गया था। इसका यूज सोयाबीन में किया जाता है। इसका बीज चोल पराक्साइड क्रिया प्रदर्शित करता है जो एक जीन के दो युग्म विकल्पियों के द्वारा प्रदर्शित की जाती है। तो क्या बोला है कि इसका जो बीज चोल होता है वह पराक्साइड क्रिया प्रदर्शित करता है जो एक जीन के दो युग्म विकल्पियों के द्वारा प्रदर्शित की जाती है। ठीक है, आगे चलते हैं। यह परीक्षण पराक्साइड एंजाइम की एच टू ओ से अभिक्रिया पर आधारित होता है। तो उम्मीद करता है अभी तक मैं जितना होता है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है इलेक्ट्रोफोरेसिस मेथड। ठीक है, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रोटीन प्रत्यक्ष जीन उत्पाद होती है। प्रोटीन का होता है प्रत्यक्ष जीन उत्पाद होता है, अतः बीज व अंकुर की प्रोटीन व एंजाइमों का परीक्षण किया जाता है। क्या बोला है? प्रोटीन जो होता है वह प्रत्यक्ष जीन उत्पाद होता है। बीज और अंकुर की प्रोटीन व एंजाइमों का परीक्षण किया जाता है या परीक्षण किया जा सकता है। इसमें जब जेल में विद्युत सप्लाई की जाती है तो आवेशित कणों की विपरीत ध्रुव क्या बोल रहा है कि इसमें जब जेल में विद्युत सप्लाई की जाती है तो आवेशित कणों की विपरीत ध्रुव की गति, ध्रुव की ओर गति होती है और आकार के अनुसार अणुओं की स्पीड अलग अलग होती है, जिसमें से वे एक दूसरे से पृथक हो जाते हैं। ठीक है, बाइंडिंग पैटर्न के आधार पर किस्मों को वेरीफाई किया जाता है, जिसमें पहला कौन कौन सा मेथड है, पहला by measuring RM of bands, दूसरा टोटल नंबर ऑफ बैंड्स, तीसरा है प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ स्पेसिफिक बैंड और चौथा है इंटेंसिटी ऑफ बैंड्स। ठीक है, तो इनके द्वारा क्या किया जाता है, बाइंडिंग पैटर्न है ये, इन्हीं के आधार पर किस्मों को वेरीफाई किया जाता है। इसकी सामान्य प्रक्रिया कौन कौन सी है, जनरल प्रोसेस, तो सिलेक्शन ऑफ प्लांट मटेरियल, दूसरा है आइसोलेशन ऑफ प्रोटीन और एंजाइम्स, तीसरा है इलेक्ट्रोफोरेसिस और चौथा है स्टेनिंग ऑफ जेल। ठीक है, आगे चलते हैं। मॉलिक्यूलर मेकर्स, ये डीएनए में उपस्थित विशिष्ट स्थान होते हैं जो एक किस्म के पौधे के लिए विशिष्ट होते हैं। मॉलिक्यूलर मेकर्स में क्या है दोस्तों, यह जो होता है यह डीएनए में स्थित विशिष्ट स्थान होता है जो एक किस्म के पौधे के लिए विशिष्ट होता है। जिसमें पहला पॉइंट है आर ए पी डी, जिसका पूरा नाम है रैंडमली एम्पलीफाइड पॉलीमॉर्फिक डीएनए। ठीक है, दूसरा S C A R sequence characterised amplified region, चौथा तीसरा S S R simple sequence repeats और चौथा है S T S sequence tagged seeds. ठीक है, या साइट्स भी कर सकते हैं। इसमें पादप ऊतकों से डीएनए का निष्कर्षण करके पीसीआर व जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस द्वारा इन मार्क मेकर्स का अध्ययन किया जाता है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को आठवां लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर भी जरूर कीजिएगा। इस चैनल पर आप लोगों की एग्जाम की तैयारी कराई जा रही है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।